राधा वल्लभ श्री हरिवंश राधा वल्लभ श्री हरिवंश राधा वल्लभ श्री हरिवंश राधा वल्लभ श्री हरिवंश। वृन्दावनेश्वरि तवैव पदारविन्दं प्रेमामृतैकमकरन्द रसौघपूर्णं हृद्यर्पितं मधुपते स्मरतापमुग्रं निर्वापयत् परम शीतलमाश्रयामि। निर्वापयत् परम शीतलमाश्रयामि। राधा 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 राधा। राधा।
राधा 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 राधा। राधा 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 राधा। राधा राधा। राधा राधा। राधा। राधा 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 राधा। राधा।
राधा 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 राधा। श्री राधा वल्लभ लाल की जय। परम सच्चिदानंद घन आनंद समुद्र, प्रेम समुद्र, ज्ञान वैराग्य ऐश्वर्य प्रेम भक्ति अनंत शक्तियों के स्वामी प्रभु श्री कृष्णचंद्र जी अर्जुन जी को निमित्त बनाकर समस्त देहधारियों को ऐसा उपदेश कर रहे हैं जो श्रवण करके मनन करते हुए अपने आचरण में उतारे तो इसी जन्म में वो परमानंद में डूब जाए, कर्म बंधनों से मुक्त होकर वो अपने स्वरूप को प्राप्त कर ले, या भगवत सेवा में जैसी भावना करेगा वैसा उसको अनुभव प्रभु कराते हैं। आवश्यकता है प्रभु के बताए हुए सिद्धांत पर जितनी आपकी सामर्थ्य है आप उतना प्रयास कर लीजिए, शेष प्रभु खुद संभाल लेंगे। आपको जो सामर्थ्य मिली है वो इसलिए कह रहे हैं कि आप प्रयास कीजिए, कि आप यदि प्रयास नहीं करेंगे तो वो ऊर्जा शक्ति आप असाधनों में नष्ट कर देंगे, जो आपको भगवत प्राप्ति में बहुत बाधा पहुंचाएगी। इसलिए उस ऊर्जा शक्ति को अध्यात्म में खर्चा कीजिए। ऐसा हृदय में निश्चय कर लीजिए कि हमें बहुत बड़ा अवसर मिला है दुख सुख के प्रपंच से ऊपर उठने का, जहां केवल प्रसन्नता ही प्रसन्नता है। ब्रह्मभूता प्रसन्नात्मा अखंड आनंद, किंचन मात्र न शोचति न कांक्षति, न कोई आकांक्षा है न कोई शोक है। पर हम ऐसे मलिन बुद्धि वाले हैं कि हमारी जो बुद्धि निर्णय करती है कि वर्तमान देह सुख ही सब कुछ है, खाना पीना चलना फिरना उठना बैठना देखना सुनना सूंघना छूना, ये इंद्रिय विलास ही सब कुछ है, ऐसा हमारी बुद्धि निश्चय किए, इसीलिए हमसे भजन नहीं बनता।
इसीलिए हम भगवत सिद्धांत को धारण करने की योग्यता खो बैठे हैं। हमारे अंदर निश्चय ही नहीं हो पा रहा है कि मुझे प्रभु की आवश्यकता है, मुझे भगवत प्राप्ति अत्यंत आवश्यक कार्य है, ये परम धर्म है, ये परम कर्तव्य है। बहुत से कर्तव्यों का निर्वाह तो बहुत जन्मों में किया, पर परिणाम बंधन ही मिला। इस बार नहीं चूकेंगे, अब हम परम कर्तव्य करेंगे जो सब बंधनों से मुक्त करने वाला है। यद्यपि कर्म का बंधन बहुत सुदृढ़ होता है, बड़ी बड़ी तपस्या और व्रत नियम दान पुण्य से भी कर्म बंधन क्षीण नहीं होता। जो हमसे बांधने वाले कर्म हुए हैं उनसे हम मुक्त होने के लिए कोई अन्य साधन करें तो असंभव। शुभ साधन का फल शुभ मिलेगा, अशुभ का अशुभ मिलेगा, पर ऐसा नहीं कि शुभ अशुभ के कर्म बंधन को काट दे। अवश्य में भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभा अशुभम, दोनों जो तुम करोगे उसका फल तुम्हें मिलेगा। पर भगवान जो सिद्धांत बता रहे हैं, यदि इसे स्वीकार कर लो तो समस्त कर्म बंधन छिन्न भिन्न हो जाएंगे। श्रद्धा और विश्वास पूर्वक हमें प्रभु की बात माननी ही है। इनसे बड़ा कोई ज्ञानी नहीं, इनसे बड़ा कोई गुरु नहीं है, और इनसे बड़ा कोई हमको प्यार करने वाला नहीं है। विश्वास कीजिए, बहुत प्यारे हैं और प्यार ही प्यार इनकी प्रत्येक चेष्टा में रहता है। भले आपको लगे कि वह अमंगल विधान कर रहे हैं, प्रतिकूलता दे रहे हैं, अपमान करा रहे हैं, पर सच्ची मानिए बहुत प्यार भरा विधान है। हम अज्ञान के कारण नहीं जान पाते हैं। प्रभु कह रहे हैं कि कर्म बंधनों से मुक्त होने के लिए अत्यंत आवश्यक है राग और द्वेष का त्याग, अनुकूलता प्रतिकूलता का त्याग, सुख दुख का त्याग। सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभौ जया जयौ, पूरा सिद्धांत वर्णन किया। फिर करुणा प्रकट हुई प्रभु के हृदय में विशेष, क्योंकि करुणा से ही तो उपदेश कर रहे हैं। विशेष करुणा होने पर अर्जुन जी को आदेश करते हैं कि आप जितने भी कर्म करें, मयि सर्वाणि कर्माणि संन्यस्त्याध्यात्म चेतसा, अध्यात्म चेतसा विवेक बुद्धि से जितने भी कर्म करो वो सब मुझे समर्पित कर दो। बहुत विशेष करुणा से कह रहे हैं।
प्रभु को कुछ प्राप्त करना है क्या कि तुम्हारे प्रति वो स्वार्थ बुद्धि रख के उपदेश करे कि देखो तुम अपने लिए कर्म मत करो, मेरे लिए कर्म करो, जितने कर्म करो सब मुझे समर्पित कर दो। ये बचाने के लिए बोल रहे हैं, क्योंकि कर्म बंधन बहुत सुदृढ़ होता है, अवश्य में हो, भोक्तव्यम, भोगना पड़ता है। जब विशेष कृपा, विशेष करुणा, तब वो ये आदेश कर रहे हैं। बहुत अपनापन। देखो तुम जो जो भी कर्म करो, पर साथ में कहा है अध्यात्म चेतसा, अध्यात्म बुद्धि जिसे कहते हैं, आध्यात्मिक चेतना शक्ति, विवेक। क्योंकि विवेक असत आचरण होने ही नहीं देगा। विवेक कैसे प्रकट होता है, पीछे चर्चाएं हो चुकी है। सत्संग के द्वारा विवेक का प्रादुर्भाव होता है, भगवत प्रेमी महात्माओं के संग से विवेक का जागरण होता है, हमारा अनंत जन्मों से सोया हुआ विवेक जाग जाता है। समर्पण में पूर्ण समर्पण, तो क्या समर्पण अधूरा भी होता है क्या? बोले हाँ। तन वांग मनोभिर अमलहि सोहम तवैवाश्रितः, शरीर से और वाणी का तात्पर्य सारी क्रियाओं से, शरीर की सारी चेष्टाओं से और मन से, अर्थात संपूर्ण सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर, स्वभावगत जितनी जितनी भी हमारी चेष्टाएं होंगी वो सब आपके लिए ही होंगी। तन वांग मनोभिर अमलई, ये अमलई शब्द अध्यात्म चेतसा का है। विवेक के द्वारा किसी कामना से युक्त होकर हम आपकी शरण नहीं हो रहे। अमलई अध्यात्म नित्या, अध्यात्म वस्तु का बोध प्राप्त करने के लिए हम शरीर से, मन से, वाणी से आपकी शरण हो रहे हैं। सोहम, मैं स्वयं आपकी शरण हो रहा हूं। भगवान सावधानी करें कि तुम सारे कर्म मेरे को अर्पित करो, तो कर्म, कर्म करने वाले यंत्र और कर्म करने में जो प्रयोग में आने वाली सामग्री, ये सर्वाणी में आ जाता है। अर्थात आपका शरीर, शरीर की चेष्टाएं और आपको मिली हुई सेवा सामग्री, वो आपकी नहीं है, शरीर आपका नहीं है। अच्छे से समझ लीजिए, आपका कुछ नहीं है। यहां परसों चर्चा हुई थी कि मेरा मानना ही मृत्यु है और नमम, ऐसा मानना ही अमरत्व की तरफ गति है। कुछ आपका नहीं है। विचार करके देखो आप कहां हो।
आप में क्या सामर्थ्य है? कोई सामर्थ्य नहीं। शरणागत हो जाओ। कैसे शरणागत हो? सत्संग के द्वारा प्राप्त विवेक से विचार करके बस अपना जीवन, स्थूल सूक्ष्म कारण और मैं, ये सब आपको समर्पित करता हूं। आगे प्रभु कह रहे हैं, निराशिर निर्ममो भूत्वा युध्यस्व विगतज्वरः। बहुत समझने की बात है। जब समर्पण कर दिया तो अब हमारे अंदर निराशी का मतलब आशा रहित। अब ये आशा नहीं होनी चाहिए कि मैं स्वस्थ रहूं, मैं साधन कर पाऊं, मुझे अनुकूलता मिले, कम से कम जीने की व्यवस्था तो मिली जाए, कमरा, भोजन, ये व्यवस्था। निराशी। अब आपको क्या, आपने तो दे दिया है ना प्रभु को, समर्पित कर दिया। वो महलों में रखे चाहे झोपड़ी में बास दे, तुम्हारा प्रश्न ही नहीं। वो राखे चाहे अभी उठा ले, उनकी वस्तु है, उनका खेल है। होता क्या है कि हम लोग ऐसे समर्पण करते हैं, किसी ने माला बनाया कि गुरुदेव को पहना देना, गुरुदेव ने कहा इनको पहना दो। अब आप जलने लगे, भगवान करे विगत ज्वरा, क्यों जल रहे हो, तुमने तो दे दिया ना। अब ये गुरुदेव की इच्छा है कि वो अपने किस स्वरूप में धारण करते हैं। गुरुदेव ही तो अखंड मंडलाकारम व्याप्तम चराचरम, पर आपने दिया, पर देने पर भी आपने नहीं दिया, अपना उसे माना। हमने तो गुरुदेव के लिए माला दी थी, गुरुदेव ने उनको पहना दिया, ऐसा क्यों किया? आशा। निर्ममो, तुमने माला में ममता क्यों रखी जब दे दिया? विगत ज्वरा, अभी जलन क्यों पैदा हो रही तुम्हें? मतलब तुमने दिया नहीं, सही माने में नहीं दिया। ऐसे ही शरीर को, मन को, जीवन को हम प्रभु को दिए हैं ऐसा बोलते हैं, हम शरणागत हैं। जुकाम हो गया, बुखार आ गया, तो प्रभु की तरफ तिरछी चितवन से देखते हैं कि आपको समर्पित है ऐसा। देखो उसने गाली दी हमें, अपमान किया, और आप भी तो नहीं देख रहे हो। बड़े बड़े दुष्ट जिनको खांसी भी नहीं होती और जीवन भर आपके शरण में किडनी फेल कर दिया, कैंसर दे दिया, ये क्या है?
अगर प्रारब्ध ही है तो आप इतने बलवान नहीं हो क्या कि प्रारब्ध नष्ट कर सको? किसका? हमारे शरीर का। फंस गए, वकालत में हार गए आप। जो मुकदमा जीतने के लिए हमें पॉइंट मिले थे उन्हीं पॉइंटों में आप हार गए। किसका शरीर? हम अपने शरीर की बात कर रहे हैं ना कि हमारे शरीर की, अच्छा शरीर आपका, अनुकूलता किसकी? अपने मन की ना, कि शरीर स्वस्थ रहता तो खूब भजन प्रवचन करते। अच्छा मन आपका, आप कौन हो? अब सब बेकार हो गया, पूरा का पूरा समर्पण धूल दूषित हो गया। देखो मुकदमा में वकालत जो करते हैं वो पॉइंटों का संग्रह करते हैं, फिर आर पार हिसाब उन्हीं पॉइंटों से होता है, जज उन्हीं पॉइंटों से करता है। ये जो सूत्र है ना, ये हमें भव समुद्र से पार करने की वो पॉइंट है जिनमें संत सदगुरुदेव वकालत करके भगवान से दस्तखत करा लेते हैं। अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि, जज निर्णय कर देता है, जाओ मेरे परम पद में आरूढ़ हो जाओ। यद्यपि बहुत कमियां होती, परम पद लायक नहीं होते, पर पॉइंट हैं, उनके अनुसार वकालत में संत सदगुरुदेव जो कहते हैं तुम भगवत प्राप्ति निश्चित हो जाएगी, तुम चिंता मत। क्यों? क्योंकि वो पॉइंट पकड़े हुए हैं और उन्हीं से प्रभु की तरफ देखकर बात करते हैं। ये आपके वचन, ये आपके वचन, ये आपके वचन, हर पॉइंट उसमें। पर उधर के भी वकील होते, विपक्ष सरकारी वकील भी तो होते हैं ना। अच्छा, आपने कहा तन समर्पित, ये मांग किसकी है? ये जलन क्यों हो रही है? ये ममता किससे रख रहे हो, प्रभु से या शरीर से? और जब शरीर हो, अगला जन्म लो, सावधानी से फिर निकालना। बात समझ लीजिए। निराशी ये शरणागत का परिपूर्णता का स्वरूप है। न शोचति न कांक्षति। अब हम क्यों आशा करें कि हमारा शरीर ऐसी व्यवस्था में रहे, ऐसा हो? दे दिया भाई, दे दिया है। अपने लोग दे करके भी नहीं देते, क्योंकि ना समर्पण है ना आश्रय है, केवल नाटक है। अगर नाटक भी सही ढंग से खेल लो तो झूठा खेले सांचा होए, नाटक का भी फल विशुद्ध भक्ति हो जाएगा। ये मार्ग ऐसा है, पर तुम नाटक खेलना भी नहीं जानते। जो कोई भक्ति करे कपट से उसको भी अपनाऊं, शाम दाम और दंड भेद से सीधे रास्ते लाऊं, नकली से बनाऊं असली। कौन बोल रहा है? भगत नहीं, भक्तों के आराध्य देव प्रभु। भगत भक्तों के आराध्य देव, मैं उसे असली बनाऊंगा। करो सद्यते साधु समाना, मैं उसे साधु बना। जब वो तैयार हैं तो आप कम से कम नाटक करो, तो नाटक का रोल भी सही करो तो इनाम में तुम्हें नाटक से मुक्त कर देंगे और असली भक्त बना देंगे।
संपूर्ण पदार्थ, तीनों शरीर और क्रिया की प्रेरणा तीनों गुणों से, आप कहीं नहीं है। ये आप ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए सरलतापूर्वक ये सब की सब प्रभु की वस्तु है, धरोहर रूप में आपको प्राप्त हुई है, उनको समर्पित कर दो। ये प्रभु के जैसे किसी की वस्तु उस समय पे मांगे तो दे दो, वैसे ही तो ईमानदारी का आपको इनाम मिलेगा। ऐसे ही आप प्रभु की वस्तु का स्वयं भोग न करके प्रभु को दे दीजिए, तो ईमानदारी का आपको ये इनाम मिलेगा कि आप प्रभुमय हो जाएंगे, आप हरि स्वरूप हो जाएंगे। गीध देह तज धरि हरि रूपा, भगवान के धाम को भगवत स्वरूप, लाडली के महल को सहचरी स्वरूप, किशोरी स्वरूप होकर पधारोगे। जब तक आप में इस शरीर से भोगने की कामना है और इस शरीर में ममता है, तब तक जलते रहोगे। जिए की जरनी न जाए, जलते रहो। देख लो, जब आप शरणागत है तो आपका ये प्रश्न कैसे हो सकता है कि मुझे ये स्थिति प्राप्त नहीं हुई? किसको? मुझे। तो सोहम तवैवाश्रिता नहीं हुए क्या? कहीं भी आपका कोई प्रश्न नहीं बनता। देखो कितना अच्छा सिद्धांत है, एकदम अभी जीवन मुक्त, अभी न सोचति न कांक्षति, आंख बंद करके सहारा मिल गया है किसका? बड़ी आंख वाले का, अरविंदाक्ष, आयत दृग अरुण लोल। तुम्हारे नेत्र तो बहुत वो त्रिकालज्ञ हैं, बहुत दूर की देखते और उन्होंने सहारा दे दिया। अब आंख मूंद के दौड़ते चले जाओ, गिरोगे नहीं। अपनी आंखों का भरोसा नहीं है, पता नहीं क्या देख लें, कहां खड़ी हो जाएं, कहां टिक जाएं। अरविंदाक्ष की आंखों का भरोसा है, अपने हाथों का भरोसा नहीं, इनमें कोई बल ही नहीं। अभयद भुज दंडमूल, उनका भरोसा है। हम कोई भी वस्तु दे करके यदि प्रश्न कर देते हैं तो परिणाम में ज्वर ही प्राप्त होगा। ताप, ज्वर माने होता ताप, जलन। एक बहुत बड़े उदार भक्त के विषय में बताया, श्री राधा चरण दास जी बाबा टटिया स्थान के, एक दो तीन, शायद तीसरी पहले, अभी से लेकर एक दो तीन, तीन या चौथे पद पे, क्योंकि सबके दर्शन हुए हैं, उनके भी श्री चरणों के दर्शन हुए।
बहुत अच्छे भावुक ठाकुर सेवी, उन्होंने चंदन की लकड़ी के दो पलंग बनवाए बढ़िया, और टटिया स्थान में ले गए। पूज्य श्री राधा चरणदास जी महाराज उनके सामने विराजमान किया। महाराज, एक मोहिनी ठाकुर के लिए और एक आपके लिए। बहुत खुश, शुद्ध चंदन, वो धनी मानी उनकी बिहारी जो आज भी सेवा स्वीकार करते हैं। हाँ ठीक है, अच्छा। जो भगवत अनुराग में मगन होते हैं वो विश्व ब्रह्मांड की किसी भी वस्तु को देखकर हर्षित नहीं होते, इसीलिए उसके नष्ट होने में उनको कोई शोक नहीं होता। इतनी बड़ी वस्तु मिल गई है कि उसके सामने सब तुच्छ और हे लगते हैं। अच्छा अच्छा चंदन की, ऐसे नहीं हो सकता। परम शीतलमाश्रयामी, जहां श्यामाजू के चरणों की शीतलता आ रही, वह चंदन की शीतलता की क्या बस। हाँ हाँ ठीक है। तीन चार दिन बाद आए, प्रणाम किया, कैसा रहा पलंग? तो उनका मोहिनी ठाकुर की शैया में सेवा में लगेगा। नहीं आप उसमें नहीं, दस आचार्य हैं पूर्व के, वो शयन करेंगे, फिर बाद में प्रसादी देखेंगे। दस दिन बाद फिर आए, वो कैसा रहा पलंग? जो दानाभिमानी होते हैं वो सूत मागध बंदी जन की तरह अपना यश सुनना चाहते हैं संतों से। संत भांट नहीं होते और भांट संत नहीं होते, दोनों बात समझ लेना। जो किसी की दी हुई वस्तु को जय जयकार हो सरकार की, इन्होंने ये दिया, इन्होंने ये, ये भांटगिरी है। भांटगिरी संत नहीं करते, पक्का समझ लीजिए। अगर ये है तो भांट है, संत नहीं। संत तो केवल यश गान, रसना कटो जो अनरटो, एकमात्र अपने आराध्य देव का। तब सुख हरिवंश गुण नाम रसना रटत, और बहुवचन अति दुख दानी। भाट कभी संत नहीं हो सकते और संत कभी भाट नहीं हो सकते। उनका दोनों पलंग ले आओ, केरोसिन मिट्टी तेल ले आओ, डालो सामने डालो, आग लगाओ, लगा दे। हाँ आप बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। जल्दी टटिया स्थान में प्रवेश मत करना, हम तुम्हारी भाटगिरी करें। हाँ बहुत बढ़िया चंदन का ये कहां पर निकलो। ये अपनी वस्तु दी पर उसमें इतना अपनापन है कि अब हम बड़ाई सुनना चाहते हैं। या भाई आप जैसा चंदन की लकड़ी का पलंग नहीं।
यदि हमारे हृदय में अभी प्रश्न उठता है, मुझे कोई स्थिति प्राप्त नहीं है, मेरा मन प्रभु में नहीं लग रहा है, क्या समर्प, ये सब बिल्कुल ठीक बात नहीं, कलंक है शरणागत में। आप निश्चित समझो शरणागत का तेषामहम समुद्धरता मृत्यु संसार साग, इसी में आगे आता है कि वो उसको अंतिम श्वास तक निश्चित भगवत प्राप्ति हो जाएगी। वर्तमान में स्थिति नहीं है, भगवत प्राप्ति योग्य नहीं है, पर उसने अपना सर्वस्व समर्पण कर दिया है। तो अंदर तो बड़े विकार हैं, अब हम ठेकेदार नहीं इनके, मौन चुप, जो हो रहा है जिनको देखना है वो देख रहे हैं। भोरी सखी जी ने एक पद में पीछे सुनाया है कि बस हमें और कुछ नहीं चाहिए, आप मुस्कुराते रहिए, आपसे कुछ, आप मुस्कुराते रहिए। मैं क्या अपनी बात करूं जब अपना सब कुछ आपको दे, दिल दे करके दिलवर से क्या बात करें। अब क्या, जब दिल ही दे दिया तो अब क्या शिकायत आपसे करें। आप देख लो उसी में, आपके लायक हो तो आप स्वीकार करो, ना लायक हो तो आप ठुकरा दीजिए, पर मेरे लिए अब नहीं है उसका अस्तित्व, वो आपका है, आपकी वस्तु, जहां चाहो द्वार में फेंक दो, सिंहासन में रख दो, चरणों में रख, वो आपका विषय है। ये है बेपरवाही। अब आपको दे दिया, जब आपको मेरा मन ऐसा सोच रहा है, ऐसा कर रहा है, तो आपने समर्पण क्या किया? उनकी तरफ देखो। अब हमारी प्रत्येक चेष्टा केवल उनकी तरफ है। बहुत गंदा विचार है तो उनकी तरफ देखो ना कि राजी हो क्या ये जो चल रहा है, राजी हो, देख लो अब आपका है। ये पॉइंट है आपके जीवन मुक्त होने के लिए। आप राजी हो हमारी जो अंतःकरण में स्थिति है जो आपको, वैसे ये तभी प्रश्न तभी भी बनता है जब तक अपनापन उसमें है, नहीं तो ये भी प्रश्न नहीं बढ़ेगा कि राजी हो कि नाराजी हो। आप, आपका है, आप खिलाफ। मतलब किसी ने हमें जो कमरा दे दिया तो कभी झांक के अंदर आके देखता है कि झाड़ू लगाते हो कि नहीं, पोछा लगाते हो कि नहीं, कोई मतलब नहीं। भाई दे दिया दे दिया, आप भजन करो, आप नाचो कूदो खाओ पियो, मत साफ करो, आपका काम है, आपके नाम कर दिया। तो आप ऐसा क्यों नहीं सोचते? और वो कुछ दिखाई तो दे, क्या दिखाई? तुम्हें समझ में नहीं आता कि हमने अपने आप को समर्पित कर दिया, हमारा कोई प्रश्न नहीं। ये शब्द याद रखो कि शरणागत को निश्चित अंतिम श्वास तक भगवत प्राप्ति का बोध हो जाएगा। भगवान के वचनों पर विश्वास के, ये मार्ग विश्वास का है, क्योंकि प्रगट में तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा ना। और सही पूछो तो प्रगट में तुम्हारे सामने है पर तुम देख नहीं पा रहे हो। वही है, दूसरा कोई नहीं जो अपनी बात को हमें समझा रहे हैं, हमें प्रेरित कर रहे हैं। बस हमें मान लेना है, समझ लेना। ये ऐसा सवाल है मानी संख्या से हल हो जाएगा। ए, स्कूल में ऐसा था कि ये वो सवाल का मानी संख्या नब्बे, कुछ भी आप कुछ भी मान लो, अस्सी, कुछ भी मान लो, वो सवाल हल हो जाएगा। बस यहाँ मानी संख्या एक में आ जाओ। एक प्रभु के सिवा कोई नहीं है, माना किसी को भी मान लो, जैसे सिंहासन में मान लिए, ऐसे किसी को मान लो, गुरु को मान लो, किसी एक को मान लो, पूरी समस्या का समाधान हो जाएगा। एक को पूर्ण अपना भगवान मान लो तो आप देखो कि वही एक अनेक रूप था, इसलिए अनेक रूपों में भी आपकी यही भावना बन जाएगी। और एक से विरोध कर लो, पूरी सृष्टि में द्वेष फैल जाएगा आपका। करके देख लो, हर वस्तु, व्यक्ति, स्थान में आपकी जलन बढ़ती चली जाएगी। ये सिद्धांत है। जिन साधकों को भगवद अर्पण करने के बाद पूर्व संस्कारवश अपने में कमी नजर आती है, पदार्थों की, वास व्यवस्था की या साधना की, भोगों की आदि आदि बहुत से, उनको समझना चाहिए कि शरणागत को कामना, ममता और संताप, ये तीनों करने का अधिकार अब नहीं है। संताप, जलन, काम बिगड़ गया तो जलन, काम बन गया तो हर्षित, सम्मान हुआ तो फूल गए, अपमान हुआ तो दुखी हो गए, निंदा हुई तो जलने लगे, प्रशंसा हुई तो ये सब शरणागत के लिए नहीं। निंदा भी हो रही तो उन्हीं को दिए हुए शरीर, मन, बुद्धि आदि की, करने वाले भी वही हैं और जिनकी हो रही वही भी वही हैं। प्रशंसा हो रही तो आपकी हो रही, अपने तो आपके हैं बस, ना निंदा के हैं ना प्रशंसा के हैं, ना अपमान के हैं ना मान के हैं। क्यों? क्योंकि मान अपमान निंदा स्तुति शरीरों की हो रही, क्रियाओं की हो रही, और हम तो आपके हैं और ये सब कुछ आपको समर्पित है, आप जानो आपका काम। मस्त। जो उपासक निराश होता है, शरणागत तो हैं पर तो लग गए पर उड़ गए अपने मार्ग से, ध्यान रखना, यहां बिल्कुल कलंक नहीं लगाना शरणागति में। तभी बेपरवाही से आचार्य चरण कह रहे हैं आखिरी श्लोकों में श्रीमद् राधा सुधानिधि की, यत्र यत्र मम जन्म कर्म भीर नारके परमे पद, एक लाइन में रख दिया है, नरक और परम पद हमारे लिए समान है। क्यों? क्योंकि हमारा अस्तित्व नहीं रह गया आपके सिवा। अब हम नरक में भी जाएंगे तो आपको लेके जाएंगे। नारके परमे पदे अथवा, आगे के शब्द, राधिका रत निकुंज मंडली तत्र तत्र हृदय में विराजताम।
बाहर से भले बच जाओ, नहीं पकड़ पाएंगे, अंदर से नरक जाएंगे तो वहां भी गाएंगे आज निकुंज मंज में खेलत नवल किशोर नवीन किशोर। ये हमारे अंदर का विषय है, कैसे बचोगे? और नाम वाणी जहां श्याम श्यामा आए ना नरक, तो हमारे लिए नरक रह जाएगा, परम पद से भी श्रेष्ठ रहेगा। अब हम जहां भी होंगे वहां आप होगे, क्योंकि कानून कानून होता है। आपके ही वचनों से महापुरुषों ने सिद्धांत बनाया, नाम बाणे निकट श्याम श्यामा प्रगट, नाम बाणे सुनत श्याम श्यामा सुबस, नाम बाणी जहां श्याम श्यामा तहां, और नाम बाणी के सिवा हमारा अस्तित्व ही नहीं। तो हम जहां भी होंगे नाम बाणी में होंगे, जहां नाम बाणी होगा वहां आप होगे, हमारे लिए कोई समस्या नहीं हो। जहां आप होगे वही Vrindavan है, वही Vrindavan, क्योंकि एक क्षण भी Vrindavan से बिलग हमारे श्यामा श्याम नहीं रह सकते। नाम बाणी से एक क्षण भी बिलग श्यामा श्याम नहीं रह सकते। शरणागत नाम बाणी से एक क्षण भी बिलग नहीं रह सकता। अब समस्या क्या है? क्या समस्या है? सारी समस्याओं का जड़ तो आपका असमर्पण है, आपका देहाभिमान है। चलो उस देहाभिमान सहित समर्पित हो जाओ। बहुत सुंदर विषय चल रहा है, अगर इसे आप समझ लो तो अभी जीवन मुक्त हो, अभी बेपरवाह हो जाओ। किससे? बेपरवाह वाणी पाठ में नहीं जाना, सेवा में नहीं जाना, क्योंकि हम शरणागत हैं, बस विषय चिंतन करना है, विषय भोगना है, मनमानी आचरण। ये उपासक की बात हो रही है। ये देहाभिमान से विषयों का सेवन करने वाले, मनमाना, मनमानी आचरण करने वाले, पशुता स्वभाव वाले मनुष्य की नहीं हो रही। ये उस उपासक की हो रही जो अध्यात्म चेतसा, जो अध्यात्म नित्या विनिवृत्त कामा के पथ पर चलने वाला है, वो ऐसा सोच ही नहीं सकता। तभी हम कहते हैं बेपरवाह हो जाओ, आप समर्पित हो। आपको सदगुरु ने धाम और इष्ट को साक्षी करके समर्पण किया, खिलवाड़ नहीं हुआ है। अगर कोई बात पक्की मानी जाती, बोले मंदिर में चढ़ के बोल दो, जाओ हम पैसे जो दिए हैं, आप कह रहे हो नहीं दिए, मंदिर में चढ़ के बोल दो हमने माफ किया, ऐसे कहते ना। तुम करोड़ों मंदिर यहाँ के एक कण की बराबरी नहीं कर सकते, क्योंकि साक्षात प्रियालाल का ये निज महल है। और यहाँ सदगुरुदेव ने हमें धाम नाम का जो दान किया है, अब वो मिथ्या नहीं है, हम उनको साक्षी करके शरणागत हुए हैं। तो हमारी कचाई भी सच्चाई में वही बदलेंगे। जिन्होंने अनचाहे ढंग से मुझे घसीट कर शरणागत किया, वही हमारी कचाई को भी सच्चाई में बदल देंगे। पर अब हमें कुछ तो भरोसा करना चाहिए ना।
ये अपनी चिंता तो छोड़ देनी चाहिए ना। आप अपनी चिंता छोड़ दीजिए, क्योंकि आप बहुत बड़े को समर्पित कर चुके हैं। हरिराम व्यास जी ने कहा, श्यामा श्याम का शरणागत ऐसे बेपरवाह रहता है जैसे सिंहनी और सिंह के बीच में बैठा हुआ उसका बच्चा बेपरवाह रहता है, क्योंकि समर्थ माता पिता बगल में बैठे हैं, वनराज हैं वो, सिंहनी सिंह, कोई भी एड़िया भेड़िया ऐसा नहीं कि उधर ताक सके। ऐसे ही ये बन के राजा हैं श्यामा श्याम, इनके शरणागत को काल भी नहीं ताक सकता, औरों की तो बात जाने दो। समुझ जे आए शरण ते डरत ना काल डर। ये बात आप क्यों स्वीकार नहीं करते? बार बार वही अंदर से रोना धोना इस बात का, मेरा तो ऐसा, मेरा, अरे मेरा ही समर्पित कर दो। नमम नमम ये अमृत पद है, तन मेरा न मन मेरा न जीवन मेरा, है नाथ आपको समर्पित। जिसमें कामना दिखती है, ममता दिखती है, उसे संताप भोगना ही पड़ेगा। इतने सर्वज्ञ सर्वसमर्थ प्रियालाल के शरण में होने के बाद हमको प्रार्थना करनी, क्या मुझे निरोग कर दो? और जब उन्होंने विधान करके रोक दिया है तो उन्होंने अपने विधान से अपने समर्पित शरीर में दिया, मुझे क्या परेशानी है? मैं भी तो समर्पित हूं, मैं समर्पित है, मेरी सारी सामग्री समर्पित, मुझे परेशानी क्यों? वो अल्पज्ञ हैं क्या? ऐसा गलत विधान कर देंगे, हमें दुख देंगे, हमसे दुश्मनी है क्या? सर्वभूत हिते रताहा, जैसे संत, सिद्ध संत का स्वभाव होता है, वो भगवान का ही स्वभाव तो होता है। सर्वभूत हिते रताहा, समस्त भूत प्राणियों के हित में रत रहते हो। सुहृदा सर्वभूतानाम भगवान का स्वरूप है। समस्त प्राणियों को भगवान ऐसे प्यार करते हैं जैसे इकलौते बेटे को ऐश्वर्यवान माता पिता प्यार का, ऐसे सब मम प्रिय सब मम उपजाए। मानो ना बात, ये जलन तब तक बनी रहेगी जब तक आप रखना चाहते हैं। क्यों जलते हो, दे दो ना। और बोले परिणाम तो कह रहे हैं अंतिम श्वास तक भगवत प्राप्ति हो जाएगी, कोई भी स्थिति ना होने पर भी। ये तो सर्वाणि कर्माणि मयि संन्यस्य मत्पराः अनन्ये नैव योगेन माम ध्यायन्तुपासते तेषामहं समुद्धर्ता मृत्यु सम। क्यों नहीं मान रहे हो भगवान की बात? ये तो सर्वाणी, जितने भी कर्म हो रहे हैं समर्पित कर दो। तो कर्म ही समर्पित, हमारा कर्म करने वाले यंत्र समर्पित और मैं स्वयं समर्पित। तो कह रहे तेसा महम समुद्धरता, वही तो उद्धार करते हैं, फिर काहे को परेशान हो?
इस विशाल संसार समुद्र से पार होने का क्या उपाय है? भगवान शंकराचार्य जी से पूछा गया। तो उनका विश्वेश्वर पादाम्बुज दीर्घ नौका, विश्वेश्वर भगवान श्री हरि के चरणारविंद रूपी दीर्घ नौका में बैठ जाओ, पार हो जाओगे। अर्थात बैठने का तात्पर्य शरणागत हो गए। अब तो बैठ गए हम विशाल नौका पर, विश्वेश्वर पादाम्बुज दीर्घ नौका। ये विशाल नौका है, इसमें इतनी विशाल है कि अनंत ब्रह्मांड बैठ जाए तो भी जगह खाली रहेगी। ये ऐसी विशाल नौका है। अब तुम्हारा पूरा का पूरा भार प्रभु के चरणों पे है। अब तुम्हारा अधिकार नहीं इस विषय में क्यों म्यों करने का। और जो क्यों म्यों करते हैं अभी वो बैठे नहीं हैं, शरणागत नहीं हुए हैं। समझ लो शरणागति को, क्यों परेशान हो रहे हो? भगवान कह रहे हैं ना, तुम तो केवल मेरा आश्रय ले लो, मेरा चिंतन करो। योगक्षेमम वहाम, काहे को? पर ये स्वभाव है, जलना है ना अभी, इसलिए अभी और कुछ बाकी है, जैसे कल बताया था ना, अभी मूसर की माल बाकी है, वो अभी पिटना है। जब हार जाएगा ना पिट के, तब फिर ये होगा कि हाँ प्रभु त्राहिमाम, चलो। तो इतना लंबा समय काहे को त्राहिमाम बोलने के लिए लगा रहे हो? आज ही बोलो ना, बाद में शायद बोल भी ना पाओ। मन पछित ही है अवसर बीते। जो तुम्हें कर्तव्य कर्म दिया जाए उसमें तुम्हें विचार करने की जरूरत है। विगत ज्वरा युध्यस्व, तुम्हारे सामने जो कर्तव्य कर्म उपस्थित हुआ है उसकी सामर्थ्य भी प्रभु की, प्रेरणा भी प्रभु की, तो कर्म भी प्रभु को समर्पित। आप कहीं नहीं, कोई बंधन नहीं। प्रभु कह रहे हैं ये मे मतमिदम नित्य मनुतिष्ठन्ति मानवाः श्रद्धावन्तो न सूयन्तो मुच्यन्ते तेपि कर्मभिः। जो मनुष्य दोष दृष्टि से रहित होकर श्रद्धापूर्वक मेरे इस वर्णित मत का अनुसरण करेगा, उसे मैं समस्त कर्म बंधनों से मुक्त कर दूंगा। कितनी करुणा है। ये मे मतमिदम नित्य मनुतिष्ठन्ति मानवाः, चाहे जित जाति के हो, आश्रम के हो, धर्म के हो, संप्रदाय के हो, लेकिन हो मेरे प्रभु के। समझो, कोई भी कहीं भी कैसा भी हो, वो है तो सब मेरे प्रभु का ही ना बच्चा, प्रभु का ही तो है ना।
प्रभु कह रहे हैं, यदि कोई भी कर्म बंधन से मुक्त होना चाहता है, परम पद में आरूढ़ होना चाहता है, तो ये जो पीछे अभी वर्णन किया गया, इस सिद्धांत को मान लो। ये बात भगवान इसलिए जोर दे के कह रहे कि जो पीछे वर्णन हुआ, अनासक्त होकर कर्म करना, ऐसा ऐसा, कोई बिरला ही ऐसा समझ, और उस समझ का भी फल यही आएगा। तो अपने लोगों को सहज सरल भाव में प्रभु समझाए, तुम ज्यादा समझने की चेष्टा मत करो, ऐसे होकर समर्पित हो जाओ, हम देख लेंगे सब। ये मैं मतम, ये मेरा मत है, मान लीजिए। शरीर, इंद्रिया, मन, बुद्धि, पदार्थ, कर्म, जो जो अपना मान रखा है, पर ऐसे दो कि फिर उस पर तुम्हारा अधिकार न रहे। यहां बड़ी समस्या है। लिखित भी दे देते हैं कि हमारा कोई नहीं, माता पिता परिवार कोई नहीं, पर वो राग वैसे ही सुरक्षित बना रहता है। जहां उस राग पर चोट पहुंची तो पाला बदलने में देर नहीं लगता। काहे को जीवन को ऐसी हार में फेंक रहे हो, काहे को तुम स्वयं अपना नाश कर रहे हो। एक बार जब भगवत कृपा से उतर गए हो भक्ति मार्ग में, परमार्थ में, अब इस पे तिष्ठन्ति, बैठ जा। ये में मतमिदम नित्य मनुतिष्ठन्ति मानवा, स्थायी हो जाओ। सब रूपों में हमारा गोविंद ही है, प्रभु ही है। वही कह रहा है, मान लो मेरी बात को, मान लो मेरी बात, मान लो। आहा, श्रद्धावंतो अनुसूयंतो। भगवान कह रहे, देखो सबके पूज्य भगवान है, किसी भी भाषा में बोलो, कोई भी नाम लो, कोई ऐसा त्रिभुवन में नहीं है जो ये ना माने कि कोई, वो बहुत ही बच्चा होगा अज्ञानी, नहीं तो सबको चाहे जो भी नाम बोलो, अंग्रेजी से बोलो, हिंदी से बोलो, उर्दू से बोलो, फारसी से बोलो, किसी भी भाषा से बोलो, लेकिन बोलते उन्हीं प्रभु को हो जिसे हम भगवान कहते हैं। कोई गॉड कहता है अंग्रेजी में, कोई उसे और और नामों से पुकारते हैं, लेकिन है वो मेरा ही प्रीतम। ये सत्य विषय है। जिस भी सिद्धांत में जब आप चरम सीमा पे पहुंचोगे, चाहे जिस ग्रंथ का हो, चाहे जिस संप्रदाय के, चाहे जिस धर्मावलंबी का हो, वो यही बताएगा एक ही है, दूसरा कोई नहीं है।
तो सबके पूज्य बोल रहे हैं, सबके पिता बोल रहे हैं, सबके स्वामी बोल रहे हैं, मेरी बात पर श्रद्धा करो, श्रद्धा वंतो, श्रद्धावान बनो, श्रद्धा जैसा बोला जा रहा बिल्कुल वैसा मान लेना, इसे बिल्कुल अपनी बुद्धि न लड़ाना, उसे श्रद्धा कहते हैं। शरीर जड़ पदार्थों को अपना और अपने लिए मानना यही घोर बंधन है। इसे सहज में मुक्त करने के लिए भगवान आदेश कर रहे हैं, समर्पण कर दो। किसको? मेरे को। तो इसलिए कहा श्रद्धावंतो और दूसरा कहा अनुसूयंतो, दोष दृष्टि मत करना। समर्पित होने के बाद दोष दृष्टि आने की संभावना होती है। जहां श्रद्धा होती है तो वहां अश्रद्धा की गुंजाइश भी तो हो सकती है ना। क्या श्रद्धा की गुंजाइश? यद्यपि सब कुछ भगवान का है, उन्हीं को समर्पित किया है, पर ऐसा क्या, एक ही लड़का तो था उसको, अरे इसी से तो हमारा जीवन चल रहा था, अमुक व्यापार, उसको भी चौपट कर दिया। अरे वही व्यक्ति तो हमारा सहयोग करने वाला, उसको भी विमुख कर दिया। अरे कम से कम शरीर, शरीर को भी असाध्य रोग से, कई ऐसी बातें जिनमें भगवान पर दोष दर्शन। या लो अब कह रहे सब कुछ मुझे समर्पित कर दो, तो हमारा अस्तित्व नहीं, हम कुछ भोग नहीं सकते, हम कुछ कर नहीं सकते, अगर तुम करोगे तो बंद होगे। ये क्या है? हमारा अस्तित्व, हमें सब दे दो, हमें भोग लगाओ, हमें अपना सब कुछ दे दो। <laughs> दोष दर्शन हो सकता है। अरे तो तेरा था कब? बेईमान, तूने भूल से मान लिया, अज्ञान से मान, तेरा है क्या? अरे तू भी तो तेरा नहीं है, तू भी तो भगवान का ही तो अंश है, ममैवांशो, तेरी सत्ता ही क्या है? पर अज्ञान के, इसीलिए भगवान ने कहा, जैसे कहा जाए ना, एक परसों प्रश्न कर रहे थे, कहीं उनको किसी भी तरह से ऐसा धनादि का, तो उन्होंने कहा कि यदि हम दान देना चाहें तो कहाँ दान दें? पहले कहा कि अज्ञान की वृत्ति छोड़ो कि तुम बहुत बड़े दानी हो, है क्या तुम्हारा इस सृष्टि में? जो कुछ है भगवान का ही तो दिया हुआ है। तो भगवान की दी हुई वस्तु भगवान को समर्पित करना दान होता है क्या? त्वदीयम वस्तु, त्वदीयम आपके द्वारा दी हुई वस्तु, गोविंदम तुभ्यमेव समर, आपके द्वारा दी हुई वस्तु आपको दे दी। ये घड़ी आपने दी, आपने ये, ये ले, ये दान हुई क्या?
दूसरा कह सकता है कि ये दान कर रहे हैं, लेकिन आप तो जानते हैं ना कि ये घड़ी हमने ही दी थी, अब हम अपनी वापस कर रहे हैं, इसमें क्या परेशानी है? पहली बात तो दान नहीं करते, भगवान की दी हुई वस्तु भगवान को देते हैं। दूसरी बात, जब दान शब्द आता है तो पात्रता भी आ जाती है। अगर कोई भूखा है उसको भोजन देने के लिए आपको कोई विचार करने की आवश्यकता नहीं। आपको दिखाई दे रहा है कोई जीव कष्ट में है, उसको औषधि कराने के लिए कोई विचार करने की आवश्यकता नहीं, पात्र देखने की आवश्यकता नहीं। ध्यान रखना, सर्दी का समय कोई कांप रहा है, आप अपना भी वस्त्र उतार करके ऊपर का दे दीजिए गरम, इसमें विचार करने की आवश्यकता नहीं। लेकिन जब अर्थ देने की बात आवे तब विचार करने की आवश्यकता है। अगर उस अर्थ से वो दुराचार करता है, वही अर्थ लेकर वो शराब पीता है, गंदे आचरण करता है, तो आप उसके पाप के भागी बनेंगे। अर्थ बहुत सोच समझ करके देना चाहिए। ऐसा नहीं कोई मांग रहा दस रुपए दे दे। हाँ, अगर तुम्हें भूख लगी तो चलो हम दुकान में चलते हैं और आपको पदार्थ दिलाते हैं, आप हमारे सामने पा लीजिए और जाइए। हम आपको पैसे नहीं दे सकते। पैसे वहीं दीजिए जहां आपको सौ परसेंट विश्वास है कि यहां पैसा देने पर अनर्थ में नहीं जाएगा। ये साधु सेवा, ठाकुर सेवा, गौ सेवा, जीव सेवा, ऐसा हमारे द्वारा दिए हुए भगवत प्रसाद रूप धन का सदुपयोग यदि पता नहीं है तो मत दीजिए। फिर क्या करें? तो उनसे हमने कहा था बांध के पोटली यमुना जी में फेंक दीजिए, नेकी कर दरिया में डाल, कोई जाने भी नहीं। और आखिरी बात ये बताई थी कि यदि आपको कोई दान देने के बाद माला पहनावे, आदर करे, तो वहां कभी दान मत देना। जो दान देने के बाद तुम्हें देखे भी नहीं कि तुम क्या हो, वहां जरूर, क्योंकि वहीं तुम्हारा वास्तविक दान सफल होगा। जो तुम्हारे अर्थ का महत्व करे, तो जिसकी बुद्धि धन के महत्व में है वो अधिकारी ही नहीं है। जिसकी बुद्धि भगवत महत्व से युक्त है, वही बात। या फिर जैसे बताया, कोई भूखा है, कोई सर्दी का समय, वस्त्र जरूरी है, उसे दे देते हैं, बीमार है दवा करा देते हैं, गौ है उसकी सेवा कर देते, बंदर उसकी सेवा। ये तुम्हें कभी बंदर कभी तुमसे राधे राधे कहेंगे कल केला पवाया था, ऐसे ऐसे नहीं। ये जहां हो मत करना, लाओ कुर्सी बैठा लो, अमुक इतना डोनेशन, दुपट्टा आओ, ये भूल में हो, हो गया तुम्हारा हिसाब। कोई जान न पावे और तुम्हारा सम्मान न हो जहां, ऐसी जगह सेवा करने से हृदय शीतलता को प्राप्त होता है और हमारा भगवत मार्ग पुष्ट होता है। यहां तो पात्रता देखनी हो, यहां तो स्वयं भगवान कर रहे हैं।
स्वयं भगवान कह रहे हैं, जिनकी वस्तु है उसको अपना मान करके भोगोगे तो राग रूपी दंड आपको फिर भोगना पड़ेगा। इसलिए भगवान कह रहे हैं, मेरे मत में दोष दर्शन मत करना। भगवान का मत जगत गुरु का मत है। भगवान नित्य हैं, भगवान का मत भी नित्य है, और आप भी मान लोगे तो नित्य स्वरूप को प्राप्त हो जाओगे। जो भगवान के द्वारा दी हुई वस्तु, पदार्थ, जीवन, ये भगवान को निर्दोष बुद्धि से दे देता है। दोष बुद्धि आती है, बहुत तरह से आती है, हार जाता है अहंकार के कारण। बहुत समय हो जाता है जब विकारों का वही तांडव, वही जलन, वही अशांत, अब सुलझ नहीं पाया ना, भगवान ने यही शरणागति, हम आपके शरणागत हैं, ऐसा ऐसा बहुत तरह से दोष दृष्टि। इसलिए भगवान ने श्रद्धावंतो अनुसूयंतो, दोष दृष्टि नहीं, कैसी भी परिस्थिति हो हम मुस्कुरा के आपकी जय बोलेंगे, बस हिम्मत रखनी है, परिणाम बहुत मंगल है, कोई प्रश्न नहीं। अच्छे से समझ लीजिए। स्वयं प्रभु को जब अर्पित हो गए तो हमारा लाभ भी भगवत स्वरूप और हमारी हानि भी भगवत स्वरूप, हमारा मान भी भगवत स्वरूप, अपमान भी भगवत स्वरूप, सुख भी भगवत स्वरूप, दुख भी भगवत स्वरूप, गति भी भगवत स्वरूप, दुर्गति भी भगवत स्वरूप। आप मुझे कोई परवाह नहीं है, ना गति की ना दुर्गति की। ए, इसको कहते हैं मस्ती। बोले मस्ती कैसे आई? बोले बहुत महंगी है, खरीदा है। कैसे? बोले प्राण दे के खरीदा है। इसी मस्ती में प्रेम जागरण होता है। पर प्राण दिए यह प्रेम न पइए, ऐसो महंगो आए सखीरी। ध्रुवदास जी, एक बार खेल जाओ ना। लोग जुआ खेलते हैं ना कि अगर ये बाजी जीत गए तो करोड़पति बन गए और हार गए तो जो अब एक बार तो खेलते, उसमें हार भी सकते हो। इसमें विश्वास रखो, केवल जीत ही जीत है, हार नहीं है। एक बार खेल जाओ, जीवन की बाजी लगा दो, जिद्दी स्वभाव रखो, नहीं आपको नहीं छोड़ सकता, गले पड़ गया चाहे जो कुछ हो, आप नहीं, ये बहुत मस्ती है, जीत आपकी होगी। नागरीदासी जन्म जितायो बलिहारी जिता देंगे, वही जिता देंगे। पर वो थोड़ा ऐसे ऐसे करते रहते हैं कि अभी देख कितना अहंकार बकाया है। जब वो ऐसे करे, जैसे छोटे बच्चे को देखो आप, जो किसी और को ज़्यादा नहीं जानता है, ज़्यादा का मतलब परिवार के माता पिता भाई बंधु इतने कोई जानता है, पर उसका राग केवल माता के प्रति विशेष होता है। तो जब माँ मारती है ऐसे, अच्छा हट, वो दौड़ के माँ से ही लिपटता है, नहीं लिपटता। छोटे बच्चे को देखो, मार उठाती है, थप्पड़ मारती है, ऐसे गिरा देती है, वो भागता बाहर की तरफ नहीं है, बाहर की तरफ तब भागेगा जब थोड़ा सयाना हो गया है। वो भोला बच्चा अपनी माँ की ही गोद में चढ़ता है। अगर वो गिर भी जाता है, माँ दौड़ के उठाने जाती है तो माँ के थप्पड़ जमाता है कि मैं गिरा क्यों, अब उठाने आई, पहले नहीं संभाल सकती थी, पहले नहीं देख सकती। ठीक ऐसा ही व्यवहार भक्त का भगवान के साथ। अगर गुस्सा भी करेगा तो प्रभु से ही करेगा, प्यार भी करेगा तो प्रभु से ही करेगा, वो ठुकराएंगे भी तो प्रभु की तरफ ही भागेगा, दूसरा कोई रास्ता नहीं है। अब भगवान कह रहे कि यदि हमारे मत को तुम नहीं मानोगे तो तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा। जगत गुरु श्राप नहीं दे रहे, सिद्धांत बता रहे। ये त्वे तदभ्यसूयन्तो नानुतिष्ठन्ति मे मतम सर्वज्ञान विमूढ़ास्तान विद्धि नष्टान चेतसः। जो मनुष्य मेरे इस मत में दोष दृष्टि रखेगा और मेरी आज्ञा का पालन नहीं करेगा, वो संपूर्ण ज्ञानों में मोहित हुआ विवेकी मनुष्य है, वो नष्ट हो जाएगा नहीं, नष्ट हुआ ही है, ऐसा समझो उसका घोर पतन है जो मेरी आज्ञा का पालन नहीं। ये ईश्वरों के भी ईश्वर, आखिरी न्यायाधीश, इनकी कलम चलने के बाद किसी की भी सामर्थ्य नहीं कि उसमें लाल स्याही फिरा सके। आखिरी वो कह रहे हैं नष्ट हुआ ही समझो, अब ब्रह्मा की भी ताकत नहीं कि भाग्य बदल सके। भगवान कह रहे हैं, स्वयं भगवान, थोड़ा डर भी जाओ, इतने बड़े मालिक बोल रहे हैं। भगवान ये भी कृपा करके बता रहे कि देखो अगर आप नहीं मेरी बात मानोगे, इसीलिए कई जगह भगवान बोले उस परमात्मा की शरण में जा। फिर जब देखते कि मेरा नित्य सखा है, प्रेमी है, तो फिर मेरी शरण में आ जा, क्योंकि वो और कोई परमात्मा नहीं, मैं ही हूं। जब मैं शब्द बोलते हैं तो भगवान आगे बोल देते हैं कि दोष दर्शन मत करना, ए, कह रहे मेरे लिए कर्म करो, मेरे को समर्पित हो, मेरे। इसलिए संत महात्मा चाहे जितना बड़ा कोई महापुरुष हो, वो ऐसे बोलता है, मुझ अधम को प्रभु ने जैसे स्वीकार किया ऐसे आप सबको स्वीकार। वो बड़े करुणामय हैं। और सही पूछो तो वो जो उधर कह रहे हैं ना, वो वही है, दूसरा कोई। बंदो गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि महामोहतम पुंज जासु बज। समझ नहीं पाता। क्यों नहीं समझ पाता? क्योंकि उनको ये है कि ये मनुष्य है, बहुत वो साधक है, थोड़ा अच्छे संत है, बस इतना। ये नहीं समझ पाता साक्षात पर ब्रह्म मेरे कल्याण के लिए रूप धारण करके मुझे उस शिष्य को कुछ करना नहीं होता, क्योंकि उसने धारणा ऐसी कर ली। जो लोग प्रभु की इस बात में दोष दर्शन, वो कौन से लोग होते हैं? अरे कोई कामना मत करो, कामना नहीं करो तो मरा हुआ आदमी है। बात तो सही कह रहा है, कामना नहीं करोगे तो मरा हुआ आदमी। यहां जो मरा हुआ है वही अमरत्व पद को प्राप्त होता है। मन मारिया तन बस में कीना, हुआ भरम सब दूर, बाहर से कुछ दिखत ना आई, अंदर चमके नूर। आप वो त्यागी, अपना महत्व, अपनी महिमा, जगत में बैठे नहीं किसी से काम, उनमें तो कछु अंतर ना आई, संत का हो चाहे राम। लो आप भगवत स्वरूप हो गया। ये कहते हैं कि राग द्वेष न, सामने वाला गाली दे रहा, उसकी आरती उतारे, दोष दर्शन भगवत असंभव, ऐसे जीवन ही नहीं चल सकता। क्या जीवन ऐसे? न राग, न द्वेष, न ममता, न कामना, न आसक्ति। जगत गुरु है ना, इसलिए कहा श्रद्धावंत अनुसूयंतो। ये दोष दृष्टि, क्योंकि नहीं समझ पाओगे, नहीं जान पाओगे उस स्वरूप को। कह रहे सारे पदार्थ हम ही को दे दो, केवल आप छप्पन भोग पाओ, हमारा आप मत भोगो। दोष दर्शन के बाद। नहीं तो छप्पन भोग अर्पित करोगे तो तुम्हें तिरपन थोड़ी मिलेंगे, छप्पन ही वापस मिलेंगे। नहीं, सर्वज्ञान विमूढ़ान तान। प्रभु कह रहे हैं कि जो मेरे मत को नहीं मानते वो कौन लोग होते हैं? बड़ी बड़ी विद्याओं को पढ़ना, कलाओं को सीखना, मोटर कैसे बनानी है, मोटर कैसे फिट करनी है, देखो ना हवाई जहाज, रेडियो, टेलीविजन, इन आविष्कारों को सत्य मानकर इनमें कला कौशल प्राप्त करना वो श्रेष्ठता समझते हैं। नए नए परमाणु बम, मिसाइल, कितना ज्ञान बढ़ गया है। जल पर तैरने वाले यंत्र, मकान बनाने की कला, चित्रकारी, शिल्प कला, कोई ऐसा मंत्र जो दूसरे को वशीकरण कर सके, उच्चाटन कर सके, मारण कर सके, कोई ऐसा तंत्र हमारे मन की इच्छाओं की पूर्ति कर सके। विलक्षण विलक्षण चमत्कार, देश विदेश में हमारा नाम हो, ऐसा धन, ऐसी कला, ऐसी भाषा, ऐसी लिपि, ऐसी रीति रिवाज की लोग देखकर हमें कहें वाह, ऐसा खान पान जो औरों को प्राप्त ना हो, ये प्राप्त करना जीवन का लक्ष्य है। ये कौन है? जो विमूढ़ आत्मा है, भगवान कह रहे हैं। ऐसे लोग मेरी बात नहीं मानेंगे, ऐसे लोग मोहित पुरुष हैं, ये ये हमारे ज्ञान की बात को नहीं समझेंगे। भगवान बोल रहे हैं अचेतसः, प्रभु कह रहे हैं ये मेरे मत का अनुसरण कभी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि असत वस्तुओं में, असार वस्तुओं में इनकी महत्व बुद्धि है। ना इनको बंधन का पता है, ना इनको मोक्ष का पता है, इसी को केवल सत्य मानते हैं, क्योंकि अचेत हैं। चेतना कहते हैं विवेक को, ये विवेक रहित हैं। एक विदेश से पढ़कर डॉक्टरी आए हुए थे, तो किसी संत से मिले, बहुत अच्छे सर्जन, बहुत उनकी, तो उन्होंने पूरी नास्तिकता वर्णन की भगवान के प्रति उन संत से। संत के पूर्व जीवन के परिचय कर उनका ऐसा बेहोश मत हो, इतने बड़े भी डॉक्टर नहीं हो गए हो कि तुम अपने जीवन की रक्षा कर सको, दूसरों की तो बात जाने दो। अरे ये सब बकवास मैं नहीं मानता है। विदेशी नशा, एक ही महीने में ऐसा एक्सीडेंट हुआ कि दसियों जगह से मेरुदंड टूट गई, दसियों जगह से। ये इसका कुछ भी होना बहुत खतरनाक होता है, हाथ पैर ये तो सब, लेकिन मेरुदंड। अब, अब उनकी हालत जो बुरी हुई, फिर उन्होंने अंतिम में यही कहा, एक बार हमें उन संत से मिला दो। मिलाए, बोले हाँ है कोई भगवान, मैं किसी काम का नहीं हूं, मैं समझता था बहुत, मैं ज्ञान प्राप्त, आज मेरे ही शरीर पे ऐसी भीषण पीड़ा है और इसका मुझे कोई ज्ञान नहीं कि इस पीड़ा से मैं कैसे बच सकूं। अब मुझे बताओ कि भगवान मुझसे कैसे प्रसन्न होंगे। तो उनका अब तो समय नहीं रह गया, बस नाम करो और उनको पुकारो। अंतिम एक समय ऐसा आता कि बड़े बड़े दुर्दांत अभिमानियों को भी एक बार ये लगता है कि है कोई ईश्वर जो अब मेरी रक्षा कर सकता है, ऐसा ये बड़े बड़े।
ये पशु की तरह स्वभाव वाले होते हैं जो अचेत होते हैं। ये केवल आशा में जीते हैं, ये केवल ऐसे कर्म करते हैं जो इनको नाश का कारण बनते हैं, पर उनको पता नहीं चलता। ये व्यर्थ ज्ञान वाले होते, बड़ा ज्ञान बघारते हैं। गांव में भी देखा है, भैया जाना तो सबको ही है, बीड़ी पी रहे और कह रहे संसार तो नाशवान है, काहे को तुम रो रहे हो, जाना तो सब जाना है, बीड़ी में फंसे हैं। क्या मतलब व्यर्थ ज्ञान, व्यर्थ ज्ञान बघा रहे, जाना है सबको, संसार नाशवान है। ज्ञान तो बहुत वर्णन कर, उसे व्यर्थ ज्ञान भगवान। मोघाशा मोघ कर्माणो मोघ ज्ञाना विचेतसा, ये व्यर्थ की आशा वाले, व्यर्थ के कर्म करने वाले और ये व्यर्थ के ज्ञान भाषण देने वाले लोग होते हैं। जीवन में उतारना नहीं एक भी। विधि नष्टान, ऐसे मनुष्य को वर्तमान में ही मरा हुआ कहा गया, नष्ट। जिन हरि भगति हृदय नहीं आनी, जीवित शव समान, जैसे मुर्दा अछूत होता है ऐसे वो अछूत है, जिसके हृदय में भगवान का आश्रय नहीं, भगवान की भक्ति नहीं, भगवान का भजन नहीं। भगवान कहते हैं विद्धि नष्टान, उनको नष्ट हुआ ही समझो, नष्ट हो गए, वो दिखाई नहीं दे रहा। और जो भगवान का, अब खास बात सुनिए, ये अमृतमयी, बहुत अमृतमयी, जो भगवान के मत में विश्वास कर लेता है, यही सब कुछ समर्पित करके आश्रित, मनुष्य जीवन को पूरा होते होते उसे भगवत साक्षात्कार हो जाएगा। किसी भी कैसे भी स्वभाव वाला हो, कैसी भी स्थिति वाला हो, अंत तो गत्वा, जैसे आप लोग लगे ना, चुपचाप लगे रहिए, मालिक की दृष्टि में हो, बस दृष्टि में बने रहो, पार हो जाओगे। इसलिए कहा नजरों से गिराना ना चाहे जितनी सजा देना, नजरों से जो गिर जाए तो मुश्किल ही संभल पाए, फिर खड़े हो नहीं सकते। ये इसका जब स्वाध्याय किया था, हृदय एकदम, हाँ, क्योंकि अपने सामर्थ्य नहीं है। जैसे हम एक व्यक्ति का कल्याण कर सकें, ऐसी अपने में सामर्थ्य नहीं है। इन्हीं के बल से सारी बात है, इन्हीं के बल से, इन्हीं के बातों को लेकर के, इन्हीं के स्वभाव को लेकर, इन्हीं के चरणों के बल से, ऐसे इन्हीं के बल से तो बोलते हैं। हमारा बल कौन है? यही तो है ना। अतः ध्यान से सुनिए, जो वर्तमान जीवन में भगवान के मत का अनुसरण करता है, अंतिम श्वास होते होते उसे भगवान अनुभव करा देते हैं। जीवन में तुम हमारा आश्रय लिया, देखो करा देते हैं, पक्का ये विश्वास रखो, इसमें बिल्कुल संशय मत करना। बिल्कुल जैसे भी हो, वर्तमान में तुम भगवान के हो, प्रियालाल के हो, ऐसा अनुभव करो। अंतिम निर्णय वही होगा जो एक बड़े बड़े परमहंसों को होता है। भगवान देने में भेद नहीं रखते, तुम्हारे भजन में भेद हो सकता है, कोई बहुत तन्मयतापूर्वक, कोई कम, कोई थोड़ा ऐसा, लेकिन जब मालिक ऐसे उदार हैं, जब देना शुरू करते हैं तो ऐसा नहीं देते कि तुमने कम भजन किया तो नहीं। जब भगवान मिलते तो आधे मिलते हैं क्या, कि उनको एक बटा चार मिले, तुमको एक बटा तीन मिले, उनको उनको पूरे मिले, ऐसा नहीं। वो जब मिलते हैं तो पूरे मिलते हैं। कृपा सिंधु है ना, पूर्ण है ना, पूर्ण ही भगवत प्राप्ति। इसीलिए आश्रय की बहुत जय जयकार की गई है। जो इस मत का अनुसरण नहीं करते हैं उनको नष्ट हुआ ही समझो। जिसे सत्संग मिल गया, भगवान के प्रभाव का पता चल गया और उसने बात हृदय में धारण कर ली, और वो कितना भी विषयी हो, पापी हो, उसकी मुक्ति निश्चित है। अपिचेत दुराचारो भजते मां, कोई भी बात अप्रमाणित नहीं है। ऐसा ना मानो कि अच्छा तुम्हें प्रोत्साहन देके मिलेगा क्या। मान लो अगर भगवत प्राप्ति ना हो तो प्रोत्साहन देने से मतलब क्या रहेगा? सत्य वस्तु का प्रोत्साहन है। जैसे लोग कहते हैं तो भगवत प्राप्ति जेब, जेब तो बहुत दूर है यार, जेब में तो हाथ डालना पड़ेगा, उससे भी नजदीक है। तुम समझ क्या पाते हो, क्या समझते हो, उससे भी नजदीक। और आपको बताओ, राष्ट्रपति से मिलने के लिए बहुत बड़ी आपकी योग्यता चाहिए, और अपने बाप से मिलने के लिए यदि वही राष्ट्रपति हो, बीच में कोई गार्ड, कोई चेकिंग, वो दौड़ के जाएगा, उनके गोद में बैठेगा, चाहे चाहे जिस पद पे बैठे हो। समझना, अपनी मां कलेक्टर हो तो कलेक्टर पद से मिलने के लिए लाइन में होना पड़ेगा, लेकिन मां से मिलने के लिए हर लाइन क्रॉस करके उसके लिए एक पर्सनल लाइन होगी। ये पर्सनल लाइन है, ये मेरे प्रभु मेरे लिए बात कर रहे हैं, और जो अनंत कोटि ब्रह्मांडों के ईश्वर वो सिद्धांत है, चलो लाइन में लगो। इसीलिए कहते हैं हम भगवान की बात नहीं करते हैं, हम अपने प्यारे की बात करते हैं, लाडले की बात करते हैं। तो लाडले से आप सहज में मिल सकते हैं। वर्तमान में जैसा भी स्वभाव हो, चिंता मत करना, भविष्य में बहुत मंगल होने वाला है, क्योंकि वर्तमान में तुमने अपने स्वभाव का आश्रय न लेकर प्रभु के स्वभाव का, कैसा है हमारे प्रभु का स्वभाव, कल वर्णन। श्री राधा वल्लभ लाल।